हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा Pooja ki rasoi Ghar में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए बहुत ही कमाल की टिप्स लेके आई हूँ। एकदम नई kitchen tips है, आपको बहुत ही पसंद आएगी क्योंकि आपको टिप्स मेरी बहुत पसंद आती है। एकदम नई नई kitchen tips रहती है। मैं आपके लिए फिर नई kitchen tips लेके आई हूँ। यह वीडियो पूरा देखें बिना स्किप किए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए, आप देख सकते हैं यह शहद की शीशी है। इसका जो स्टिकर होता है निकालना बहुत ही मुश्किल का काम होता है। मैं आपको ऐसी टिप्स बताऊंगी कि कुछ ही मिनटों में सारा स्टिकर निकल जाएगा। आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं दोबारा। स्टिकर निकालने से लेके इसे कैसे साफ करें वह भी टिप्स है। वीडियो पूरा देखें बिना स्किप किए। आप देख सकते हैं मैंने पानी चढ़ा दिया है, पैन में थोड़ा सा पानी चढ़ाया है। और ये खाने वाला सोडा है जो सभी के किचन में मिल जाता है। इससे बहुत ही आसानी से निकल जाता है। यह एक चम्मच नमक है। नमक बहुत ही अच्छी क्लीनिंग करता है, जो उसमें बदबू वगैरह होता है वह भी निकल जाएगा। क्लीनिंग के लिए बहुत ही अच्छा है ये। और ये एक चम्मच है डिटर्जेंट, जिसे हम कपड़ा धोते हैं वही डिटर्जेंट है। अब इसे पकने देते हैं, यानी इसे खौलने देते हैं। जब यह गर्म हो जाएगा तब इसमें बोतल डालेंगे। देखिए, स्टिकर मैंने निकालने की कोशिश की लेकिन इस तरह से नहीं निकली। पहले ढक्कन निकाल लेना है और स्टिकर वाला भाग इसमें डाल देना है। हल्का ही गर्म करना है, एकदम खौलाना नहीं है। पानी गर्म हो चुका है, अब इसमें डाल देते हैं। इसे दो मिनट इसी तरह लो फ्लेम पे छोड़ देना है। देखिए, और ये ढक्कन को इसी पानी से धोएंगे बाद में। इसे थोड़ा गर्म होने देते हैं। देखिए, क्योंकि कांच की बोतल का स्टिकर निकालना बहुत ही मुश्किल का काम है, लेकिन इस तरह से बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं। गर्म पानी से और खाने वाले सोडा और डिटर्जेंट से आसानी से यह स्टिकर छोड़ देता है। इसे एकदम ठंडा करके ही धोइएगा, गरम-गरम मत धोइएगा। देखिए, ये आसानी से स्टिकर निकलने लगा है। गैस इस समय बंद कर देनी है। सिर्फ पानी गर्म करना है ताकि स्टिकर आसानी से निकल जाए। आप देख सकते हैं, देखिए कितनी आसानी से निकल गया बिना किसी झंझट के। ना रगड़ना है ना आपको घंटों मेहनत करनी है। बहुत ही आसानी से स्टिकर निकल जाता है। किसी भी तरह के आसानी से स्टिकर निकल जाएंगे। देखिए इस तरह से कांच का होगा तो इस तरह से आप निकालें। अगर प्लास्टिक का है तो गर्म पानी करके और तब उसमें आप खाने वाला सोडा, नमक और डिटर्जेंट डाल के ही निकाल सकते हैं। उसे खौलाना नहीं है, उसमें सिर्फ गर्म पानी ही डालना है। अगर प्लास्टिक का हो तो। अगर कांच का हो तो आप इस तरह से गर्म करके आसानी से सारा स्टिकर निकाल सकते हैं, क्योंकि कांच बहुत नाजुक होता है और इधर उधर करने पे टूट भी सकता है। लेकिन आप इस तरह से करेंगे बहुत ही आसानी से स्टिकर निकल जाएगा। इसे साफ करें जब आपके पास ढेर सारी शीशियाँ हो जाएं। देखिए इस तरह का मैंने सामान रखा हुआ है और गंदी हो चुकी हैं ये सब। इसे कैसे साफ़ करें घर के सामान से मैं आपको बताती हूँ। मैंने एक चम्मच डिटर्जेंट लिया है और एक चम्मच खाने वाला सोडा। देखिए सब एकदम चिपचिपे हो गए। किचन के कोई भी डिब्बे हों, अब दीपावली आ रही है, अगर सफाई करना हो तो आप इस तरह से कर सकते हैं। या क्लीनर से सभी प्लास्टिक, कांच, किसी भी तरह के किचन के डिब्बे साफ़ हो जाते हैं। या स्टील का डिब्बा होगा वह भी साफ़ हो जाएगा। सिर्फ खाने वाला सोडा और डिटर्जेंट मैंने डाला है। चिपचिपे किचन के जो भी डिब्बे हैं वह आसानी से आपके साफ़ हो जाएंगे। देखिए थोड़ा सा मैंने दो चम्मच इसमें पानी डाला है और इस ज़्यादा डिब्बे गंदे हों तो आप इसमें आधा नींबू या विनेगर एक चम्मच डाल सकते हैं। चिपचिपे डिब्बे बहुत ही आसानी से छूट जाते हैं। आप देख सकते हैं क्लीनर तैयार हो चुका है। इस क्लीनर से बहुत ही अच्छी सफाई होती है। किसी भी तरह के डिब्बे आप आसानी से साफ़ कर सकते हैं। अब इसे सारे डिब्बे मैं साफ़ करूँगी, शीशी वाले या कोई भी आप साफ़ कर सकते हैं। अब इसे देखिए, कोई भी पुराना ब्रश ले लीजिए, इस तरह से आप रगड़ेंगे, चाहे जितना चिपचिपा चीज़ हो एकदम आसानी से छूट जाता है। आप सामान नहीं भी निकालेंगे तो इसमें पानी जाने वाला नहीं है। आप बिना सामान निकाले भी इसे साफ़ कर सकते हैं, लेकिन आप इसका ढक्कन एकदम टाइट कर दीजिएगा और इस तरह से क्लीनर बाहर लगा के आप फिर आसानी से इसे साफ़ कर सकते हैं। देखिए कितना गंदा है, एकदम चिपचिपा हो चुका है। बहुत ही आसानी से किचन के चाहे जितने डिब्बे हों बहुत ही आसानी से कुछ ही सेकंड में यह साफ़ हो जाता है। आप देख सकते हैं मैं क्लीनर लगा रही हूँ और बहुत ही आसानी से यह छूटता जा रहा है। इसे अब कुछ नहीं करना है, इसे लगाने के बाद आपको पानी से धो देना है। अब की दीपावली में सारा काम होगा आसान। इस तरह से क्लीनर बना के आप अपने किचन की सफाई कर सकते हैं। आपको यह वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। मेरे चैनल पे वेज नॉन वेज दोनों रेसिपी है खाने की और सफाई पे अनेक वीडियो है और kitchen tips ढेर सारी है, आप मेरे चैनल पे आके देख सकते हैं। देखिए सब में क्लीनर लग गया है और यह साफ़ हो चुका है। अब इसे मैं पानी से धो के लाती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने सब पानी से धो लिया है। देखिए इसे भी धो लिया है, स्टीकर वाला है जो धोया है मैंने, उसे उल्टा करके मैं रखा है। इस तरह से जल्दी से सूख जाता है, सारा पानी इसमें का निकल जाएगा। कितना सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हैं। किसी भी तरह का सामान आप इसमें रख सकते हैं। कांच देखने में भी सुंदर लगता है और आसानी से यह साफ भी हो जाता है। इसका स्टिकर भी मैंने निकाला और आपको सफाई करके भी दिखाया। इस तरह के डिब्बे किस तरह से साफ़ करने चाहिए, या कांच के या प्लास्टिक के किसी भी तरह के किचन के डिब्बे आप आसानी से साफ़ कर सकते हैं। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक Subscribe ज़रूर करें। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इस तरह से आप किसी भी तरह इस टिप्स द्वारा आप किसी तरह के शीशी डिब्बे किचन के साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है, बिना सामान निकाले भी आप साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको पसंद आएगी। अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके। शेयर करेंगे तो उनका भी काम होगा आसान। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आएगी। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा चैनल देखते रहें। बाय।